हे गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप Realme 11x 5G mobile में आप किस तरीके से इन डिस्प्ले fingerprint lock लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कैसे आप fingerprint सेटअप कर पाओगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले setting में जाना होगा। setting में जाने के बाद आएंगे नीचे की तरफ और यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा security and password and security, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर fingerprint का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको fingerprint पर क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, न्यूमेरिक, अल्फामेरिक और पैटर्न। तो आपको किसी पर भी क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर मैं पैटर्न पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद एक पैटर्न आपको डाल लेना है, जो भी आप रखना चाहते हो फिर से डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैं पैटर्न डाल देता हूँ। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा, तो ओके करना है। तो यहाँ पर जो डिस्प्ले में fingerprint दिया गया है आपको इसको स्कैन करवा लेना है। तो आपको डिस्प्ले में जो fingerprint दिया गया है इसको बहुत ही अच्छे से स्कैन करवाना है ताकि आपका fingerprint जो है वो फास्ट काम करे। यानी कि जितना अच्छे से आप इसको स्कैन करवा दोगे उतना ही फास्ट ये काम करेगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हो कि मैंने स्कैन करवा दिया है और ये लगभग डन हो चुका है। तो डन आ चुका है, डन पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर कैंसिल कर देंगे और अब आपका fingerprint lock जो है वो लग चुका है, यहाँ पर देख पा रहे हो। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ lock करके। तो यहाँ पर मैंने lock कर दिया और देखोगे तो fingerprint आ चुका है, तो हम लगा दिए तो देखिए ऑन हो गया। तो इस तरीके से आप fingerprint lock लगा सकते हैं।